हेलो बच्चों तो पिछली क्लास जब भी हुई थी अपनी, उसमें अपन कर रहे थे चैप्टर नंबर 11 ठीक है? टेंथ क्लास में चैप्टर नंबर क्या कर रहे थे बेटा? 11 ओके? और इसमें अपन टॉपिक पढ़ रहे थे शक्ति, ठीक है? इसमें अपन ने टॉपिक पढ़ा था शक्ति। बीच में मैंने जो है एक पिछला जो वीडियो डाला था, वो रिवीजन के लिए डाल दिया था, ठीक है? अब अपन आगे इलेवन चैप्टर वापस कर रहे हैं। शक्ति जो टॉपिक था वो अपन ने किया था, और शक्ति में अपन ने पढ़ा था कि कार्य करने की क्षमता जो होती है उसको अपन क्या कहते हैं? या कार्य करने की दर, सॉरी, कार्य करने की दर जो होती है उसको अपन क्या कहते हैं? शक्ति कहते हैं, ठीक है? ये अपन ने पढ़ा था। फिर इसमें अपन ने देखा था कि शक्ति का मात्रक मात्रक होता है किलो वाट, सॉरी, या वाट होता है, ठीक है? ऐसा ही मात्रक होता है वाट, ठीक है? ये आपको याद रखना है, ठीक है? इसका एक फॉर्मूला पढ़ा था P बराबर डब्ल्यू बटे टी, कार्य करने की दर। ये आपको कुछ चीज़ें जो है याद रखनी है। फिर इसमें एक चीज़ आती है कि जो अपन विद्युत शक्ति जब अपन अपन ने पढ़ी, विद्युत शक्ति, तो विद्युत शक्ति में एक चीज़ है किलोवाट घंटे। किलोवाट घंटे एक मात्रक होता है, यानी जो विद्युत ऊर्जा उपभोग करते हैं, विद्युत ऊर्जा उपभोग, उपभोग मतलब अपन जो खर्च करते हैं, विद्युत ऊर्जा जो खर्च करते हैं उसको अपन किलोवाट घंटे में मापते हैं, किलोवाट घंटे में दर्शाया जाता है या मापा जाता है। किलोवाट घंटे में, या इसको लिख सकते हो विद्युत ऊर्जा उपभोग को किलोवाट घंटे में दर्शाया जाता है, या लिख सकते हो विद्युत ऊर्जा उपभोग का खर्च किलोवाट घंटे में लिया जाता है, ठीक है। तो किलोवाट घंटा जो है, किलोवाट घंटा, किलोवाट घंटा जो है, एक किलोवाट घंटा को बोलते हैं बेटा एक यूनिट। क्या बोलते हैं बेटा? यूनिट। इसको यूनिट भी बोला जाता है। किलोवाट घंटे को क्या बोलते हैं? यूनिट। यानी मीटर में अगर अपन देखें, अपने घर के बाहर जब मीटर रीडिंग करने आता है, जो बिल निकालने वाला आता है, तो वो रीडिंग लेने आता है और रीडिंग में वहाँ पे मीटर में किलोवाट घंटे लेके होते हैं और वो किलोवाट घंटे को ही बोलते हैं यूनिट। अपन बोलते हैं ना घर वाले, भाई कितने यूनिट आ गए, कितने यूनिट आ गए, बिजली कितनी यूनिट खर्च करी अपन ने, तो वो यूनिट जो है उसको किलोवाट घंटे में बोलते हैं अपन, ठीक है। यानी विद्युत ऊर्जा उपभोग जो करते हैं उसको किलोवाट घंटे से दर्शाया जाता है, किलोवाट घंटे में उसका, उसको मापा जाता है, ठीक है। ये आपको याद रखना है। तो ये विद्युत ऊर्जा का व्यावसायिक मात्रक भी होता है, एक तरीके से अपन बोल सकते हैं कि विद्युत ऊर्जा को जो है किलोवाट घंटे में मापा जाता है। नेक्स्ट चीज इसमें एक इंपॉर्टेंट बात आती है बेटा कि आपको पूछेगा किलो, एक किलोवाट घंटे को जूल में बदलो, ऐसे पूछेगा एक किलोवाट घंटे को जूल में बदलो, तो फिर आपको क्या करना पड़ेगा, देखो किलोवाट घंटा जो है एक एक किलो वाट घंटे। तो किलो वाट घंटा जो है, पहले इसको आप किसमें बदलोगे? किलो वाट को तो अपन वाट में बदलेंगे, ठीक है। तो देखो एक गुणा किलो वाट का मतलब होता है हज़ार वाट, क्या होता है बेटा? हज़ार वाट, ठीक है। और आ, ये तो हो गया हज़ार वाट इंटू एक घंटा जो है उसमें कितने सेकंड होते हैं? छत्तीस सौ सेकंड। कितने होते हैं बेटा? छत्तीस सौ सेकंड। इस तरीके से बदलना है आपको। भाई एक घंटा है यहाँ पे, ये एच का मतलब है आवर, आवर का मतलब हो गया घंटे। तो ये एक घंटे को अपन ने सेकंड में बदलना है क्योंकि सेकंड जो है ऐसा ही मात्रक होता है समय का। वैसे ही अभी अब मैंने लिखाया था कि शक्ति का मात्रक क्या होता है? वाट। तो इस तरीके से इसको गुणा करेंगे तो कितना आ जाएगा? छत्तीस दो जीरो और यहाँ से तीन जीरो गुणा में आ जाएंगे इस तरीके से, ठीक है। इसको अपन कैसे लिख सकते हैं? इस तरीके से वाट गुणा सेकंड, वाट गुणा सेकंड में लिख सकते हैं, ठीक है। छत्तीस गुणा दस की घात, देखो ये जो जीरो है उनको अपन लिख सकते हैं दस की घात पाँच, ठीक है, वाट गुणा सेकंड, वाट गुणा सेकंड। और इसको अगर आप एक और तरीके से लिख सकते हैं बेटा, पॉइंट इधर खिसकाओगे ना तो छः पॉइंट तीन पॉइंट छः गुणा दस की घात एक जीरो बढ़ जाएगा, यानी दस की घात छः हो जाएगी। वाट गुणा सेकंड को बोलते हैं जूल। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है कि एक किलो वाट घंटे में कितने जूल होते हैं, तो ये आपको याद रखना है, ये इंपॉर्टेंट चीज़ है, ठीक है। इस तरीके से जो है आपको याद रखनी है। नेक्स्ट आपको जो है न्यूमेरिकल बहुत इंपॉर्टेंट तरीके से करने हैं, न्यूमेरिकल यहाँ से पूछे जाएंगे आपको। तो न्यूमेरिकल जो है उसमें एक न्यूमेरिकल करते हैं, फिर आगे वाली क्लास में करेंगे। तो देखो इसमें एक न्यूमेरिकल दे रखा है बेटा कि एक 60 किलोग्राम का एक व्यक्ति 30 सेकंड में 5 मीटर ऊंचाई ऊंचाई तक चढ़ता है। तो आपको याद रखना है कि एक फॉर्मूला मैं लिख रहा हूँ यहाँ पे, P बराबर एम जी एच बटे टी, ठीक है, एम जी एच बटे टी। या आप इसको ऐसे याद रखो कि शक्ति बराबर क्या होता है, कार्य बटे समय होता है, ठीक है। और ये कार्य जो है जब ऊंचाई पे जाते हैं तो मैंने आपको एक चीज़ बताई थी, जब ऊंचाई के लिए बात आती है तो यहाँ पे W बराबर, चूंकि W बराबर ऊंचाई के लिए एम जी एच लिखते हैं अपन, ठीक है, एम जी एच लिखते हैं। तो W की जगह मैं एम जी एच लिख सकता हूँ बटे टी, यानी P बराबर एम जी एच बटे टी हो जाएगा। तो ये फॉर्मूला याद रख लेना। ऐसे क्वेश्चन जब आएंगे, मैं बता रहा हूँ एक उदाहरण, जैसे कि एक क्वेश्चन दे रखा है बेटा, एक 60 किलोग्राम का व्यक्ति, यानी m बराबर मास दे रखा है कितना, उसका मास यानी द्रव्यमान दे रखा है 60 किलोग्राम, 30 सेकंड में यानी समय दे रखा है 30 सेकंड, इस तरीके से लिखना है आपको। 5 मीटर ऊंचाई तक चढ़ता है यानी h बराबर 5 मीटर दे रखा है, ठीक है, 5 मीटर।
जी का मान दे रखा है बेटा कितना? दस मीटर प्रति सेकंड स्क्वायर। ओके, अब क्या करना है, डायरेक्ट फॉर्मूले में रखना आपको मान। तो देखो यहाँ पे अगर मान रखोगे आप तो m कितना है बेटा? साठ गुणा g कितना है? दस है, गुणा h कितना है, देखो h पाँच मीटर है, बटे में समय कितना है? तीस, तीस दुना ये दो बार कट जाएगा। और यहाँ पे देखो पाँच इस पचास गुणा यानी इधर कितना आ जाएगा, देखो पाँच को दस से गुणा करेंगे पचास और पचास को दो से गुणा करेंगे सौ। और ये वाट क्यों लगा रहे हैं अपन, क्योंकि वाट क्या होता है, शक्ति का मात्रक। इस तरीके से न्यूमेरिकल आपको सोल्व करने हैं। बाकी एक न्यूमेरिकल और दे रखा है इसमें सुरेश और रमेश वाला, जो आप क्या करोगे घर पे ट्राई करना, फिर अपन आगे कल करेंगे इसको, ठीक है। तो मिलते हैं अगली क्लास में। Take care, bye bye, have a good day.